वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन ने गुरुवार को मोदी सरकार के दूसरे कार्यकाल का आखिरी बजट पेश किया है। निर्मला सीतारमन ने लगातार छठी बार बजट पेश किया है। सरकार ने मिडिल क्लास से कोई राहत नहीं दी है। इनकम टैक्स स्लैब में कोई बदलाव नहीं किया गया है। सीतारमन ने करीब एक घंटे भाषण दिया। निर्मला सीतारमन ने कहा कि ये बजट प्रतिभाओं को आगे बढ़ाएगा, भाई भतीजावाद को नहीं। देश युवाओं पर बहुत विश्वास करता है। खेल के बाग में युवाओं ने भाग लिया। उन्होंने कहा कि 10 वर्षों में हमारी सरकार ने बहुत काम किया है। महिलाओं के लिए हमारी सरकार ने बहुत काम किया है। तीन तलाक को गैर कानूनी सिद्ध किया। सीतारमन ने कहा कि जीडीपी पर भी हमारी सरकार बहुत काम करी है। हम सकल विकास की तरफ ध्यान दे रहे हैं। हमारी अर्थव्यवस्था बहुत अच्छा काम करी है। लोगों की उम्मीदें बहुत बढ़ रही है। वित्त मंत्री ने कहा कि हमारी सरकार विकास के लिए राज्यों की भी जनता भविष्य की तरफ देख रही है। वे आशान्वित हैं। पीएम मोदी के नेतृत्व में हम आगे बढ़ रहे हैं। अर्थव्यवस्था में सकारात्मक बदलाव देखे जा रहे हैं। सरकार सबका साथ सबका विकास के साथ काम करी है। उन्होंने कहा कि हमारी सरकार ने हर घर जल, सभी को बिजली, गैस, वित्तीय सेवाएं और बैंक अकाउंट खोलने के लिए काम किया है। वित्त मंत्री ने कहा कि खाद्यान्न की चिंताओं को दूर किया है। 80 करोड़ लोगों को निःशुल्क खाद्यान्न उपलब्ध कराया है। मूलभूत आवश्यकताओं को पूरा किया है, जिससे ग्रामीण क्षेत्रों में लोगों की आय बढ़ी है। दो तक भारत का एक विकसित राष्ट्र बन जाएगा। हम लोगों को सशक्त बनाने का काम कर रहे हैं। अगले पाँच साल में दो करोड़ और घर बनाए। वित्त मंत्री ने कहा कि भारतीय अर्थव्यवस्था ने पिछले दस वर्षों में गहरा सकारात्मक परिवर्तन देखा है। भारत के लोग आशा और आशावाद के साथ भविष्य की ओर देख रहे हैं। लोगों के आशीर्वाद से जब हमारी सरकार पीएम के नेतृत्व में नरेंद्र मोदी 2014 में सत्ता संभाली, देश को सबका साथ सबका विकास के मंत्र के साथ भारी चुनौतियों का सामना करना पड़ रहा था। सरकार ने उन चुनौतियों पर सही तरीके से काबू पाया है। उन्होंने कहा कि हमें इन पर ध्यान केंद्रित करने की जरूरत है। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन ने अपने अंतरिम बजट भाषण में कहा कि उनकी जरूरतें और आकांक्षाएं हमारी सर्वोच्च प्राथमिकता है। 300 यूनिट बिजली फ्री देने का लक्ष्य है। INBCN News के लिए अभिषेक पानसी की रिपोर्ट।